मैं इंट्रोड्यूस करवाऊंगा उस इंसान को जो कि तीन दिनों के अंदर जिन्होंने 30 करोड़ रुपए का सेल कर दिया और एक साल में जहां पे वो 25 से 50 प्लॉट बेच पाते थे, आज की डेट में अराउंड 500 से ज्यादा प्लॉट बेच पा रहे हैं।
मैं सिर्फ ट्वेल्थ पढ़ा हूँ। मैं बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था, जहाँ एक साइकिल थी, मैं, पापा जी और मेरा छोटा भाई, हम तीनों एक ही साइकिल से, कभी पापा लेके जाते थे साइकिल, कभी मैं लेके जाता था, कभी छोटा भाई लेके जाता था। तो उस जर्नी से स्टार्ट किया।
आपने तो विजन मेरा पहले ही कर रखा है, फिर वापस से क्यों कर रहे हैं, वापस से क्यों खर्चा लगा के इतनी दूर आ रहे हैं, raipur से पुणे, खोपोली।
करेक्ट सर। सारी चीज़ें मैंने आपसे ही सीखा सर। जो आपका कमांडो ट्रेनिंग जो सेशन चला वो मेरे लाइफ को बहुत ज़्यादा बदला।
हाय नमस्कार दोस्तों, बहुत एक्साइटेड हूं आज के इंटरव्यू के लिए, आज के वीडियो के लिए, क्योंकि आज मैं लेके आ रहा हूं मेरे प्रोग्राम की सबसे पावरफुल सक्सेस स्टोरीज में से एक। मैं इंट्रोड्यूस करवाऊंगा उस इंसान को जो कि तीन दिनों के अंदर जिन्होंने 30 करोड़ रुपए का सेल कर दिया और एक साल में जहां पे वो 25 से 50 प्लॉट बेच पाते थे, आज की डेट में अराउंड 500 से ज्यादा प्लॉट बेच पा रहे हैं। सो आइए बहुत जबरदस्त तरीके से स्वागत करते हैं one and only Shailendra Dewangan. How are you doing Shailendra?
Thank you so much sir, thank you so much sir, I am good sir.
Shailendra भाई, पहले तो I am super proud of you कि आपने तीन दिन के अंदर 30 करोड़ रुपए का सेल किया एंड नॉट ओनली that, आज 500 से ज्यादा यूनिट आप हर साल बेच पा रहे हो। सो, शैलेंद्र भाई, आपका ये इंटरव्यू जो मैं ले रहा हूं यहाँ पे लोगों को आप बताएं कि इस सक्सेस स्टोरी के पीछे क्या राज रहा है। सो, पहले तो ये बताइए, ये तीन दिन में 30 करोड़ रुपया क्या हो पाया, कैसे हो पाया, how things could work?
Sir देखिए, वैसे तो ये तीन दिनों का सक्सेस स्टोरी नहीं है, ये मेरे कई सालों का मेहनत था और कई साल मैंने मेहनत किया, उसके बाद में कहीं जा कर के एक समय ऐसा आया जब कोविड आया, वहाँ पर एक ब्रेक थ्रू मिला जिसमें आपका फेसबुक का कैंपेनिंग आया और मैंने फेसबुक पे स्क्रॉल करते करते अचानक से देखा कि कोई ऐसा प्रोग्राम होने वाला है raipur में जो कि सेल्स से रिलेटेड है, सेल्स सिखाने से रिलेटेड है। तो मैं उस प्रोग्राम में गया और उस प्रोग्राम में जा कर के आपसे मुलाकात हुई और आपसे मिलने के बाद सर ऐसा अपने आप में लगा कि हाँ, मैं आपसे कुछ बड़ा सीख सकता हूँ। और उसके बाद फिर मैंने आपका जो बिजनेस टाइकून्स मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो प्रोग्राम है उसको मैंने अटेंड किया और उसके बाद में काफ़ी सारी लर्निंग्स हुई। तो मैं कह सकता हूँ सर कि मैंने जो ये 30 करोड़ की जो प्रॉपर्टी सेल की है वो जर्नी मेरी एक साल पहले से स्टार्ट हुई थी, क्योंकि वहाँ से मेरे अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट हुआ। पहले भी प्रॉपर्टीज बेच रहा था मैं, real estate के फील्ड में लगभग तेरह सालों से हूँ और वहाँ पे कई सारे प्रॉब्लम्स फेस किए, कई सारे ऐसे चीज़ों को मैंने देखा जिसमें मुझे अपने आप में कई बार क्या होता था सर कि मोटिवेशन डाउन हो जाता था, कई बार लोग पैर खींच रहे हैं, पर जब से आपका मैंने प्रोग्राम अटेंड किया तो एक चीज मैंने सीखा सर कि कोई किसी का पैर नहीं खींच सकता, आप खुद ही अपना पैर खींचते हैं, आप खुद ही अपने गड्ढे में जाकर के गिरते हैं।
True, एब्सोल्युटली.
तो वहां से मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट की सर। और आपका एक चीज मैंने सीखा था जो आपका एक मूल मंत्र है, आदत, संगत और गुरु।
और गुरु।
तो सर ये मैंने आपके संगत में आकर के मैंने काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें सीखी, जिससे आप आ, मतलब आपके और में रह के अच्छे अच्छे लोगों के साथ संगति हुई, आदत में भी काफ़ी ज़्यादा सुधार हुई, आलस था हमारे अंदर में वो आलस दूर हुई। और उसके अलावा भी देखा सर मैंने कि लर्निंग कैपेसिटी मेरी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी।
Absolutely
और सर गुरु तो आप है ही, जो आपके मार्गदर्शन से मैंने बहुत कुछ अचीव किया। तो ये उसी अचीवमेंट्स का एक असर रहा सर, जो मैंने इंस्टेंट ही अभी कुछ दिनों पहले एक अच्छी बड़ी प्रॉपर्टी की डील कर ली, जो मेरे लाइफ का सबसे बड़ा डील बोल सकता हूँ। उसमें मैंने काफ़ी बड़ा रेवेन्यू भी अर्न किया सर इसमें।
how beautiful. दोस्तों देखिए शैलेंद्र ने कहा संगत आदत गुरु बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप अच्छी संगत में रहते हैं, जब मैं इस समय शैलेंद्र की संगत में हूं तो शैलेंद्र अब बड़ा सोच रहा है तो मेरे अंदर भी बड़ा सोच आएगा। You know खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, आपने सुना होगा। एंड ना सिर्फ इतना, मैंने एक और चीज सुनी थी, जब मैंने पहली बार एक महीने के अंदर डेढ़ करोड़ रुपया सवा करोड़ रुपया कमाया, तो मुझे किसी ने कहा, सबने कहा बहुत बढ़िया कॉन्ग्रेचुलेशन, लेकिन मेरे एक गुरु ने कहा, बोले it takes a decades hard work to create a overnight success. तो ऐसे ही शैलेंद्र भी real estate की लाइन में कितने सालों से हैं शैलेंद्र भाई?
लगभग थर्टीन ईयर से हूँ सर। मैं कॉलेज का पढ़ाई कर रहा था तब से मैं real estate के कैरियर में हूँ।
एक्सीलेंट, वंडरफुल। शैलेंद्र की कंपनी का नाम है shourya infratech, raipur में बेस्ड हैं। और शैलेंद्र भाई, आप मुझसे जुड़े करीब 2021 में जब कोविड चल रहा था एंड उस समय ऑनलाइन आप देखना शुरू किए।
करेक्ट सर। जी
उसके पहले आप मैक्सिमम एक महीने में कितनी प्रॉपर्टीज बेच पाते थे?
सर, हायर जो गया हुआ है प्रॉपर्टी सेल, जिसको मैं अपनी एक बड़ी अचीवमेंट्स बोल सकता था, वो ट्वेंटी के आसपास में, ट्वेंटी यूनिट्स, वो मेरा हाईएस्ट था सर वो।
एक महीने में 20, और और अभी एक महीने में?
आ, सर अभी तो फिफ्टी प्लस मेरी सेलिंग है और मैं मतलब ये देख पा रहा हूँ कि मैं ये फिफ्टी को बहुत आसानी से हंड्रेड और टू हंड्रेड में कन्वर्ट कर सकता हूँ पर मंथ।
तो इट इज लाइक एक साल की 500 प्रॉपर्टीज।
सर वो अब मेरा मिनिमम हो, मिनिमम हो गया लगभग।
अब आपका वो मिनिमम हो गया। देखिए उसके पहले शैलेंद्र भाई बेच पा रहे थे, जो हाईएस्ट उनका रहा 20 इन अ मंथ, यानी 200 in a year kind of, वो भी नहीं हुआ क्योंकि वो किसी किसी महीने 20 हाईएस्ट गया, किसी महीने 10 रहा, किसी महीने 15 रहा, am I right?
जी Correct sir.
लेकिन आज 400-500 गुना का जंप, 100 प्रॉपर्टीज बेचते बेचते या 150 बेचते बेचते 500-600 उनका मिनिमम हो गया है। इसका मतलब है थिंग्स आर पॉसिबल. तो शैलेंद्र, इसके लिए ये जंप लाने के लिए आपने क्या-क्या सीखा, कौन-कौन सी चीजें सीखी, कौन सी चीजें आपने प्रैक्टिस की ताकि लोग भी वो चीजें सीख सकें, प्रैक्टिस कर सकें?
सर सबसे पहले तो जो सीखा मैंने, बड़ा सोचना, क्योंकि आप बिना बड़ा सोचे आप कुछ भी कर नहीं सकते। हम जो भी करते रहते हैं वो हम अपने आसपास को देख करके करते रहते हैं। हम समझते हैं कि हमारे आसपास जो लोग कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, वही हमारे कॉम्पिटिटर है।
तो
हम बहुत ऊपर नहीं सोच सकते सर। तो मैंने रियल real estate के फील्ड में काफ़ी सारे कॉन्फ्रेंसेस अटेंड किया है, काफ़ी सारा कन्वेंशन अटेंड किया है। तो थोड़ा सा माइंड ब्रॉड मेरा दो साल पहले ये हुआ था कि मैंने बेंगलोर का एक कन्वेंशन अटेंड किया, हैदराबाद का कन्वेंशन अटेंड किया। तो मैंने देखा कि जो हम raipur में रह करके as a real estate agent या एज अ real estate जो हम कर पाते हैं वो बहुत छोटा है। बाहर निकलने के बाद समझ आया कि real estate के जो रियल्टर्स है वो तो बिल्डर से भी बड़े बड़े हैं, उनकी अप्रोच बड़ी है, उनकी मतलब बोलना चाहिए टिकट साइज बड़ी है, और या उनका इनकम काफ़ी बड़ा है। तो मैंने वहाँ से देखना स्टार्ट किया सर और उसके अलावा फिर जो भी आदतें जो ख़राब थी मेरी, जैसे लेट से सोना, लेट से उठना, वो सारी चीज़ें मैंने आपसे ही सीखा सर। जो आपका कमांडो ट्रेनिंग जो सेशन चला वो मेरे लाइफ को बहुत ज़्यादा बदला। आपको याद होगा सर कि मॉर्निंग में जब आप पाँच बजे सेशन लेते थे तो मैं चार बजे सुबह उठ करके फेसबुक में 90 डेज लाइव रहा हूँ मैं।
ट्रू
सर का प्रोग्राम 90 डेज चला है पाँच बजे से लेकर के, और मेरा जो प्रोग्राम चला है, मतलब मेरा प्रोग्राम नहीं, मैं खुद से कमिटमेंट किया कि चार बजे सुबह उठ करके एक घंटा मुझको वॉक करना है और फेसबुक पे लाइव रहना है। तो ये सर मेरे लाइफ में बहुत चेंज आया है। इससे बेनिफिट ये मिला मुझको कि लोग मुझको एक प्रकार से इंस्पिरेशन मानने लगे।
ऑसम
मैं लोगों को इंस्पिरेशन मानता था पहले, फिर लोग मुझको इंस्पिरेशन मानने लगे।
दोस्तों देखिए कितनी बड़ी चीज़ है। मैं शैलेंद्र की तारीफ यहाँ पे दो तीन चीज़ों के लिए कहूँगा। मेरे प्रोग्राम में तो हज़ारों लोग आते हैं, लेकिन शैलेंद्र ने जब मैंने कहा जल्दी उठो तो वो उसने, मैंने पाँच बजे का कहा, उसने चार बजे उठना शुरू किया। मैंने कहा वीडियो बनाओ तो उसने वीडियो एक की जगह चार चार पाँच पाँच वीडियो हफ्ते के बनाना शुरू किया। कई बार यूट्यूब चैनल तुरंत बना दिया, तुरंत माइक खरीद लिया, मतलब उसने एक्सक्यूज नहीं दिया। अच्छा, क्या शैलेंद्र उस समय जब आप ये सारी चीजें कर रहे थे तो आपके पास पैसा बहुत था इसलिए ये हो पा रही थी?
सर पैसा नहीं था, लोन बहुत था।
<laughs> लोन बहुत था।
और हाँ, लोन के चक्कर में इतना डिप्रेस्ड था सर मैं, खासकर कोविड के टाइम में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हमको फेस करने पड़े थे। लेकिन रिस्क टेकर रहा हूँ सर शुरू से, तो लगा कि यार कुछ आगे बढ़ने के लिए कुछ तो अलग करना पड़ेगा। तो सोचा कि चलो और लोन बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा, लाख दो लाख रुपए और खर्च कर लिए या थोड़ा सा सेटअप वगैरह कर लिए। और मेन चीज़ तो था सर अपने आप को पॉजिटिवली ट्रीट करना, तो ये कंटिन्यू करते आया हूँ।
तो शैलेंद्र भाई, आपने मेरे काफ़ी सारे प्रोग्राम्स अटेंड किए, जैसे डिस्कवर योर विजन आप अभी अटेंड कर रहे हैं।
जी जी जी
इस समय हम लोग दोस्तों खोपोली में हैं और हमारा डिस्कवर योर विजन प्रोग्राम चल रहा है, और उसी के बीच में ये सक्सेस स्टोरी मुझे दिखी तो मुझे लगा कि आपको पहुंचानी चाहिए ये सक्सेस स्टोरी। तो ये आपने तो विजन मेरा पहले ही कर रखा है, फिर वापस से क्यों कर रहे हैं, वापस से क्यों खर्चा लगा के इतनी दूर आ रहे हैं, raipur से पुणे, खोपोली?
करेक्ट सर। सर देखिए, ये मेरे लिए खर्च नहीं है, ये मेरे लिए एक इन्वेस्टमेंट है। मैं एज अ बिजनेसमैन समझता हूँ कि खर्च किसको बोलते हैं और इन्वेस्टमेंट किसको बोलते हैं। और रही बात सर विज़न की, तो विज़न वो महासागर है जिसकी गहराई को कभी कोई नहीं नाप सकता। तो मैंने एक बार तो नापने की कोशिश की, गया थोड़ी देर डुबकी लगाया, अच्छा एहसास हुआ। उसके बाद में फिर मैंने सोचा कि एक और अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो फिर से जाकर के इसके नीचे और क्या है उसकी गहराई नापने के लिए आया हूँ सर। और ये मैं वादा करता हूँ कि हर साल अगर कोशिश करें सर आप जनवरी में कर दे तो मेरा साल बन जाएगा पूरा, तो मैं हर साल आऊँगा यहाँ।
<laughs> हाउ ब्यूटीफुल. दोस्तों डिस्कवर करें अपना विजन, अपने स्किल्स को बढ़ाएं। आज शैलेंद्र 30 करोड़ रुपए का प्रॉपर्टी अगर तीन दिन में बेच पा रहा है तो डेफिनेटली उसके पीछे प्लानिंग गया होगा, लेकिन प्लानिंग करते तो हजारों लोग हैं, क्यों नहीं कर पाते हो?
अच्छा, यही बात नहीं है कि 30 करोड़ का एक एक तीन दिन में प्रॉपर्टी, 500 से 600 यूनिट हर साल मिनिमम बेच पाना, उसके लिए उन्होंने सेलिंग स्किल सीखा है, पब्लिक स्पीकिंग स्किल सीखा है, वीडियो मेकिंग स्किल सीखा है, लीडरशिप स्किल सीखा है, इन्फ्लुएंसिंग स्किल सीखा है। आज की डेट में वो विजन डिस्कवर कर रहे हैं। उसके अलावा उन्होंने प्लानिंग कैसे करते हैं वो सीखा है, टीम कैसे बिल्ड करना है वो सीखा है। एम आई राइट शैलेंद्र भाई?
राइट सर, बिल्कुल।
तो ये सब चीजें कैसे कर पाए एक डेढ़ साल में शैलेंद्र? मतलब you know इतने सालों से भी आपको थोड़ी थोड़ी चीजें तो पता होगी, लेकिन इतने सालों में जो नहीं हुआ वो एक साल में कैसे हो गया?
जी। सर जहाँ मजबूरी होती है वहाँ हर चीज़ पॉसिबल होता है। या तो मजबूरी में लोग गिव अप कर देते हैं या तो मजबूरी में लोग एक्शन ले लेते हैं। और जैसे कि मैंने कहा सर कि उसके पीछे एक गुरु की आवश्यकता होती है। कोई भी चैंपियन अकेले चैंपियन नहीं बन सकता है, उनके पीछे एक कोच होता है। वैसे ही आ, मैं आपको अपना गुरु मानता हूँ और आपसे बहुत सारी चीज़ें सीखा है सर मैंने, जिसको मैं आप, मतलब आपको थैंकफुल कहता हूँ कि जिसके कारण से मैंने अपने लाइफ को पूरी तरीके से चेंज किया।
Thank you.
और पब्लिक स्पीकिंग के पहले अगर पब्लिक स्पीकिंग की बात करूँ सर, तो मैं इतना फ्लुएंटली बात नहीं कर पाता था। मेरा बॉडी पोस्चर, मेरा हाथ का मूवमेंट, हर एक चीज़ कहीं ना कहीं आपसे सीखा है। और इसके अलावा यूट्यूब की अगर आप बात कहें तो यूट्यूब पे तो सर कैमरे को जैसे आज फेस करके मुस्कुराते हुए इतने अच्छे तरीके से बात कर पा रहा हूँ मैं, तो वो पहला दिन था, लॉकडाउन ही चल रहा था उस समय, पहली बार मैंने अपने मोबाइल को पकड़ करके कैमरे से रिकॉर्डिंग किया। सर आप यकीन नहीं करेंगे, आठ मिनट का वीडियो था मेरा और उसको कम से कम साढ़े आठ से नौ घंटा शूट करने में लगा था।
क्या बात है।
इतना डर, इतना टेंशन चेहरे में। और आज सर वीडियोस बनाता हूँ मैं, आ, मेरे क्लाइंट्स लोगों का फ़ोन आता है सर, मैं जी मैंने आपको रिकॉर्डिंग भी सुनाया था उसका।
अभी थोड़े दिन पहले आपको कुछ कॉल आया है। <laughs>
तो अब क्लाइंट का फ़ोन आता है सर कि यार शैलेंद्र जी हम आपके फ़ैन हैं, आप इतना अच्छा तरीके से प्रेजेंटेशन देते हैं, आप लोगों को वैल्यू दे रहे हैं, लोग मिलने के लिए भी मतलब सर अभी बीच में कुछ दिन पहले जिस क्लाइंट्स का मैंने क्लाइंट का मैंने आपको रिकॉर्डिंग सुनाया, तो मेरे यहाँ आने से दो दिन पहले वो ऑफिस सिर्फ मिलने आए थे, बोले सर मैं आपके दर्शन करने आया हूँ।
क्या
तो ये अच्छा लगता है सर, खुद को मोटिवेशन मिलता है जब कोई आपको अप्रिशिएट करता है।
जी। जब आप सफल बनते हैं तो आपकी सफलता से कई लोग सफल बनते हैं, इसीलिए सफल बनना आपकी जिम्मेदारी भी है और जो इंसान थोड़े से एफर्ट लेता है उसको हजारों गुना ज्यादा रिजल्ट मिलता है।
जी। करेक्ट।
अ, शैलेंद्र, थोड़े दिन पहले आपको एक जबरदस्त अवार्ड भी मिला था, उसके बारे में कुछ बात करेंगे?
हाँ, राइट सर। सर अभी कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब जो चैनल बनाया है उसमें सात हज़ार सब्सक्राइबर है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा बाकी यूट्यूबर्स के सामने, सात आठ लाख के आसपास व्यूज़ हो गए हैं। पर उस वीडियोस के कारण से मैंने काफ़ी सारे लोगों को अच्छे सजेशन दे करके लगभग हंड्रेड से ज़्यादा लोगों को मैंने सर प्रॉपर्टी दिया है बिना किसी ब्रोकरेज के, बिना किसी कमीशन के। आ, और उनको काफ़ी अच्छा लगा। और ये बातें धीरे-धीरे सर मीडिया में फैलती गई, तो न्यूज़ 18 प्लस वाले ने मुझे इनवाइट किया और मतलब एक बड़े सेलिब्रिटी बोल सकता हूँ और एक बड़े आज के समय में सोशल वर्कर बोल सकता हूँ, एक्टर श्री सोनू सूद जी आए थे raipur में, उन्होंने सर मुझे सम्मान किया, सम्मानित किया, chhattisgarh के प्राउड यूट्यूबर और chhattisgarh के बिजनेस लीडर्स का अवार्ड मिला सर मुझको।
क्या बात है, एक्सीलेंट दोस्तों।
जी।
तो आपको भी तालियां हो जाए शैलेंद्र के लिए, नीचे Chat window में या कमेंट बॉक्स में लिख दें you rock.
Thank you sir. Thank you sir.
दोस्तों देखिए, शैलेंद्र की सक्सेस स्टोरी में और भी डेप्थ है, और भी गहराई है। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए वो सारी चीज़ें तो कवर करना बड़ा मुश्किल रहेगा, लेकिन मैं आपके सामने शैलेंद्र भाई को इसलिए लेके आ रहा हूँ because you know इन्होंने बहुत स्ट्रगल किया है अपने जीवन में। मतलब मुझे पता है कि जब ये मेरा कोर्स करने आ रहे थे तो उनके पास पूरा पैसा देने को भी नहीं था, और वहां से आज ये जर्नी कर रहे हैं।
Correct.
और आज भी हर एक बिजनेसमैन की जर्नी होती है कि वो अच्छा पैसा कमाता है, फिर वो इन्वेस्ट करता है, फिर लगाता है। आज भी वो इन्वेस्ट कर रहे हैं, आज भी वो ऐसे ट्रेनिंग में आ रहे हैं। ये ट्रेनिंग उन्होंने अटेंड किया है, फिर भी बार बार अटेंड कर रहे हैं। दोस्तों कोई विरला ही होगा, कोई मैड इंसान ही होगा, ऐसा नहीं है कि वो ऐसा या इंटरव्यू के लिए यहाँ आए। ये इंटरव्यू तो उनको भी नहीं पता था कि मैं प्लान किया है। जब मुझे लगा कि ये सक्सेस स्टोरी है, ये सेटअप है, ये मंच है, तो why not. So each and every one of you, मैं चाहूंगा कि देखिए सीखने को खर्चा ना माने, चाहे मुझसे सीखें चाहे किसी और से सीखें। चाहे अगर real estate में जाना है तो आप शैलेंद्र से सीखें, उनके यूट्यूब चैनल पे जाएं, हर आदमी से सीखें, बट सीखें और सिस्टमैटिक तरीके से सीखें।
Correct sir.
जैसे real estate में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? Sales and leadership एंड लोगों से बात करने की स्किल, यानी पब्लिक स्पीकिंग।
Sales sir, right, बराबर जी, पब्लिक स्पीकिंग, Correct sir, बहुत पावरफुल है सर।
और आजकल यूट्यूब, करेक्ट और not? YouTube powerful है ही नहीं है?
मेरे मार्केटिंग एक्सपेंसेस कम कर दिया यूट्यूब ने।
पावरफुल, हाँ। <laughs> यूट्यूब के कारण आपको फ्री के कस्टमर मिल रहे हैं कि नहीं?
जी करेक्ट सर,
तो ये करना चाहिए, करेक्ट? अब ये सारी चीजें लोगों को भी सीखनी चाहिए या नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए सर, बिल्कुल सर, हर किसी को सीखना चाहिए ये।
और, और अगर आप में से सबको सीखना चाहिए तो क्या ये खर्चा होना चाहिए?
नहीं सर, बिल्कुल खर्चे नहीं है। हम अपने लाइफ में जितने सारे खर्चे करके बैठे हैं और जितने पैसे गंवाने वाले हैं, उन सभी का एक सॉल्यूशन है कि आप सीख लीजिए। आप सीख लेंगे तो सारे पैसे जो खर्च होने वाले हैं, जिसको हम एक्चुअल एक्सपेंसेस बोल सकते हैं, वो बच जाएगा आपका।
एब्सोल्युटली। तो दोस्तों आप सीखें, मस्त रहें और आगे बढ़ें। शैलेंद्र भाई, जाने से पहले एक और आखिरी सवाल। सवाल यह है कि आ, ऐसी कौन सी तीन यूनिक बदलाव जो जैसे जो आप बता चुके हो उनके अलावा आपने अपने जीवन में किए जिसने आपको बहुत गुना रिजल्ट दिया और जिसने उनको आपको आ, एक एक बड़ी इंस्पिरेशन कई लोगों के लिए बनाया?
जी सर, सबसे पहला आ, मैं अपने आप पे जो सोचा हूँ, कभी छोटा नहीं सोचना चाहिए। चाहे आप पढ़ाई कम किए हो, चाहे आपके अंदर स्किल्स कम हो, चाहे कुछ भी चीज़ें हो, चाहे आप गरीब फैमिली से बिलोंग करते हो, आप कभी अपने आप को छोटा ना समझे। हमेशा अपने आप को उन लोगों से तुलना कीजिए जो दुनिया में राज कर रहे हैं, जो दुनिया में उस लेवल पे अचीव कर रहे हैं। मैं अपने आप को हमेशा से ऐसा सोचने वाला रहा हूँ। सर छोटी सी एक चीज़ बताना चाहूँगा, अब बहुत सारे लोग मेरे बारे में नहीं जानते हैं। सर मैं सिर्फ ट्वेल्थ पढ़ा हूँ, आप भी शायद फर्स्ट टाइम जान रहे होंगे इस चीज़ को। मैं सिर्फ ट्वेल्थ पढ़ा हूँ। मैं बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था, जहाँ एक साइकिल थी, मैं, पापा जी और मेरा छोटा भाई, हम तीनों एक ही साइकिल से, कभी पापा लेके जाते थे साइकिल, कभी मैं लेके जाता था, कभी छोटा भाई लेके जाता था। तो उस जर्नी से स्टार्ट किया। ये 2005 6 की बात है। और उसके अलावा फिर ये 2008 को मैंने अपनी फर्स्ट कार खरीदी। real estate से पहले एक नेटवर्क मार्केटिंग में था मैं, वहाँ फर्स्ट कार खरीदी और real estate में आते आते मैंने 6 कार खरीद ली और उसके बाद लाइफ के सारे जो लग्जरीज है वो मैंने अचीव किया। तो ये सिर्फ बड़े सोच के कारण से है सर ये।
Awesome.
और दूसरा जो चीज़ है कि आप अपने आप में इंस्टेंट बदलाव लेके आइए कि बिना बदलाव के अगर आप इतने समय तक अगर जो कर रहे हैं वही कर रहे थे, तो आपको अगर कुछ बड़ा करना है तो आपको अपने अंदर बदलाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये एक दूसरा आ, मैं कह सकता हूँ आपको आ, लोगों को कि ये आप कीजिए। और सर जैसे कि आपने तीसरा पूछा तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है सर लाइफ में।
ट्रू.
आप सोचेंगे कि आप आज एक्शन ले रहे हैं या आप आज किसी चीज़ को लर्न कर रहे हैं और सोचेंगे कि मुझको कल से या अगले साल से रिजल्ट आ जाए, तो सर पॉसिबल नहीं है। तो आपको आपके अंदर पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है।
So thank you so much Shailendra भाई, इतना जबरदस्त आपका सक्सेस है, भगवान करे ये सक्सेस दिन दूना रात चौगुना बढ़ता जाए।
Thank you sir, thank you sir,
दोस्तों आप भी शैलेंद्र भाई की तरह और हजारों सक्सेसफुल लोगों की तरह और सफल हों। और सफल होने के लिए कुछ नहीं करना, कॉमन सेंस है, थोड़ा सीखिए और उसको इंप्लीमेंट कीजिए, एक्शन लीजिए। सुबह जल्दी उठना सीखा तो और ज़्यादा जल्दी उठने की कोशिश कीजिए, और सेल्स सीखा तो उसे इंप्लीमेंट कीजिए। अगर आप ये छोटी छोटी चीज़ें करेंगे तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। एंड आखिरी चीज़ दोस्तों, सफल होने के लिए अगर आपको किसी भी मार्गदर्शक की ज़रूरत हो और आपको लगे कि हम सही मार्गदर्शक है, जैसे शैलेंद्र भाई को हमने ट्रेन किया, बहुत सारी चीज़ें पिछले डेढ़ सालों में उन लोगों ने हमसे सीखी, तो ऐसे ही अगर आप में से भी किसी को भी कुछ भी संपर्क करना हो, हमारी टीम से संपर्क करें, सीखना है सीखें। कई सारे फ्री वेबिनार होते हैं, कई सारे फ्री प्रोग्राम होते हैं। मेरा मैजिक ऑफ थिंकिंग रिच 28 दिन का सबसे बड़ा प्रोग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट होता है और वो 3 जून से 28 जून तक होगा। आप उसमें जुड़ सकते हैं, आप किसी पेड प्रोग्राम में जुड़ सकते हैं, आप हमारे ऐसे लाइव इवेंट्स में आ सकते हैं। हमारी टीम का नंबर, हमारी कनेक्ट कॉन्टैक्ट डिटेल्स, हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। So you can follow us on Instagram, you can subscribe to this YouTube channel and you can move ahead with passion. Take care. Thank you so much Shailendra.
thank you sir, thank you so much sir.